So hello class 5, हमारी पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि रोबोज होते क्या हैं और कैसे वो हमारी लाइफ्स को इजी बना सकते हैं। और बट आपको मैंने ये भी बताया था कि हमारे इस चैप्टर में अजय है, उसकी लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो गई है रोबो के आने से। Let us see how. Okay, read this interesting story to find out. चलो इसको पढ़ते हैं और हम देखते हैं कैसे उसकी लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब हो गई इसके रोबो के आने से। So Ajay had a robo in the house, but he was facing some problems. So देखो अजय के पास रोबो था, अब देखो अजय को प्रॉब्लम्स आ रही हैं या रोबो को प्रॉब्लम्स आ रही है, आइए देखते हैं। Oh, do stop it Manku, you don't have to take part in every conversation. Correction. Manku robos are support, supposed to participate in household activities. They babysit, they answer the telephone, they... अब क्या है, अजय जो है वो परेशान हुआ पड़ा है, परेशान हुआ है हर बात में। क्या होता है, मंकू रोबो का नाम है मंकू, वो हर बात में बोलता है और वो उसको बार बार डांट रहा है कि मंकू आपको हर कन्वर्सेशन में, हर किसी की बात में इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं है, हर किसी की बात में आपको पार्ट लेने की जरूरत नहीं है। और फिर वो कहता है, वो उसको बोलता है कि नहीं, मैं, हम लोग को तो Manku robos are suppose to participate in household activities. Household मतलब कि घर के कामों में हमारे को हर जगह हमारे को क्या होता, हमारे अंदर फीड किया हुआ है कि हमने हर जगह पार्टिसिपेट करना है। They baby sit, baby sit का मतलब बच्चों का ध्यान रखते हैं। They answer the telephone, telephone आए तो वो भी वो सुनते हैं, है ना। Ajay sat down in computer at his computer. He knew he was in trouble and it was all Manku's fault. अब अजय जो है वो कंप्यूटर पे बैठ जाता है, वो कहता है कि ओहो, मुझे पता है कि सारी प्रॉब्लम्स इस मंकू रोबो की क्रिएट की हुई हैं, मेरी लाइफ में सारी प्रॉब्लम्स इसने क्रिएट की हैं। अब इधर देखो, अब इधर देखो, वो कह रहा है करेक्शन, बार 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 हर बात पे उसके बोलता है करेक्शन करेक्शन करेक्शन, तुम यहाँ भी गलत हो, तुम यहाँ भी गलत हो, तुम यहाँ भी गलत हो। अब यहाँ पर फिर बोल रहा है वो correction, you are in error, you are misinforming your father, your homework has not been done, error error. अब वो उसने कहीं बताया होगा अपने पापा को कि मेरा होमवर्क जो है, मेरा होमवर्क हो गया है, ठीक है, तो और लेकिन उसने होमवर्क नहीं किया था। मंकू रोबो को पता था कि वो अपने फादर को गलत इंफॉर्मेशन दे रहा है। वो कहता है कि तुम्हारा होमवर्क तो हुआ ही नहीं है, एरर एरर, तुम झूठ बोल रहे हो, तुम झूठ बोल रहे हो। मंकू रोबो यहाँ फंसा देता है उसको। चलो, Ajay father was irritated अब इन दोनों को देखकर अजय के फादर जो थे वो इरिटेट हो जाते हैं। Stop stop it both of you तो दोनों चुप हो जाओ, चुप हो जाओ दोनों। ऐसे बोलता है। अब Ajay sat down at his computer he knew he was in trouble and it was all Manku's fault अब जैसे पापा की डांट पड़ती है, अजय चुपचाप से कंप्यूटर पे बैठ जाता है और क्योंकि उसको पता था सारी प्रॉब्लम किसकी क्रिएट की हुई है? मंकू रोबो की क्रिएट की हुई है। अजय, पापा कहते हैं, Ajay you haven't even begun your maths project no more excuses please get down to it पापा कहते हैं कि तुमने अभी तक अपना मैथ्स प्रोजेक्ट स्टार्ट भी नहीं किया हुआ है। अब और एक्सक्यूजेस मत देना, जल्दी से कर लो। अब वो कहते हैं right away dad okay dad मैं अभी कर लेता हूँ। तो Ajay settle down to work जैसे अजय काम करने के लिए बैठ जाता है। Ajay father went off Ajay के फादर जो हैं वो चले जाते हैं अपने स्टडी रूम में to his study after a while the door bell rang और थोड़ी सी देर बाद ही क्या होता है? दरवाजे पर बेल बजती है। I bet that's Dinesh But if I don't do my work now, Manku Manku will tell dad and then I'll be in trouble. वो कहता है, मुझे, मैं शर्त लगाता हूँ, ये दिनेश होगा। लेकिन अगर मैं अपना काम नहीं करूँगा तो मंकू डैडी को बता देगा और डैडी को बता देगा तो I be in trouble मुझे फिर परेशानी होगी। अब मैं क्या करूँ? Manku if the visitor ask for me tell him I am not at home कहता मंकू, अगर जो विजिटर बाहर आया है, अगर वो मेरे बारे में पूछे तो उसको बता दो मैं घर पे नहीं हूँ। अब यहाँ फिर उसको क्या कर रहा है वो? झूठ बोलने के लिए कह रहा है। अब जब उसको झूठ बोलने के लिए कह रहा है तो क्या होगा कि मंकू रोबो फिर उसको परेशान करेगा कि तुम फिर से झूठ बोल रहे हो। ठीक है, आओ देखें। Ajay quickly got up to make sure Manku followed his instructions अब अजय पीछे पीछे जाके देखता है कि कि क्या वो मेरी इंस्ट्रक्शंस फॉलो कर रहा है। Not here sir correction you are here वो कहता है सर आप तो झूठ बोल रहे हो करेक्शन आप तो यही हो। ओ my goodness वो फिर परेशान हो जाता है, मैं क्या करूँ इसका? The door bell rang again door bell फिर से बजती है। Ajay what's the matter why isn't Manku answering the door bell वो कहती है, अजय, क्या बात है? मंकू दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रहा है? मम्मा पूछती हैं। कहता है ओ really you make me sick Manku. वो कहता है, मंकू, तुमने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। You make me सिक मतलब कि तुमने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। ठीक है बट वो क्या लेता है इसको?
As always Manku took him literally literally मतलब कि सेम वर्ड्स उसने नहीं समझा कि उसने क्या बोला, क्या नहीं, उसके बोलने का मतलब क्या है। वो उसको सिक अब वो उसने कहा कि you make me sick you make me sick का मतलब क्या होता है? मेरे को अपसेट कर देते हो, मुझे परेशान कर देते हो। लेकिन वो सिक का मतलब क्या लेता है कि तुम बीमार हो। वो कहता है sick sir shall I call a doctor क्या आप बीमार हो? मैं डॉक्टर को बुलाऊं? Do not call a doctor open the front door वो इरिटेट होके बोलता है डॉक्टर को मत बुलाओ, दरवाज़ा खोलो जाके। Order receive sir command being processed sir अब वो कहता है ओके ऑर्डर रिसीव कर लिया, अब मैं कमांड अपनी प्रोसेस करता हूँ, मैं जाके दरवाज़ा खोलता हूँ। Manku open the door Ajay recognised his friend Tariq voice it wasn't Dinesh अब क्या है? मंकू दरवाज़ा खोलता है, अजय पहचान जाता है कि ये तारिक की वॉइस है। उसका फ्रेंड तारिक जो है वो आया है, दिनेश नहीं है। तो उसको मिलने के लिए चला जाता है। वो बोलता है hi Tariq how nice to see you it I was bored today वो कहता है कि हेलो उसको हेलो बोलता है और उसको बताता है कि मैं बोर हो रहा था आज। तो इतने में बीच में मंकू बोल पड़ता है correction sir you were feeling sick वो कहता है बोर नहीं, आप तो बीमार थे। <laughs> फिर से बोल पड़ता है बीच में, वो फिर इरिटेटेड हो जाता है। Aren't you well Ajay aren't you well Ajay Tariq looked at Ajay. Tariq जो है अजय की, की तरफ़ देखते हैं कहते हैं तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है क्या? तो no no I am fine मैं ठीक हूँ। वो फिर से मंकू बीच में बोलता है correction sir you said you were feeling sick I will call a doctor आप तो कह रहे थे कि आप बीमार हो मैं भी डॉक्टर को बुलाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये फिर से परेशान कर रहा है उसको। तो इतना आप इस इस वाले पेज के अच्छे से गो थ्रू हो जाओ इन टू पेजेस के, ठीक है? नेक्स्ट पेज हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आप देखो कैसे वो बार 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 उसको परेशान कर रहा है। आप इसको ध्यान से देखो कि कब कब, कहाँ कहाँ, क्यों क्यों वो परेशान कर रहा है उसको, ठीक है? Because आपको कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, आपको सिर्फ़ दो लाइंस पूछी जा सकती है, दो लाइंस दी जाएँगी। Correction sir you said you were feeling sick I will call a doctor आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि why is the robo saying correct कि you you were feeling sick क्यों कह रहे हैं? ठीक है why is he going to call a doctor means किसी भी तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है who came when he was saying this thing any question can come तो इस तरह इसीलिए आप यहाँ तक अच्छे से पहले इसको पढ़ लो, ठीक है? फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इससे आगे वाला चैप्टर समझाती हूँ। Okay till then good bye.